दोस्तों, आज हम जानेंगे पीएनबी अकाउंट केवाईसी स्टेटस को कैसे चेक करते हैं। दोस्तों, अगर आपका bank account Punjab national bank में है तो आप इजीली अकाउंट केवाईसी स्टेटस को चेक कर सकते हैं। यानी आप जान सकते हैं आपके सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट का केवाईसी कब किया था एंड ये केवाईसी कब एक्सपायर होगा या आपके अकाउंट का केवाईसी का ड्यू डेट कब है। आप ऑनलाइन जान सकते हैं आपके अकाउंट में केवाईसी अपडेट है या नहीं, या अभी तक अकाउंट का केवाईसी पेंडिंग है। विदाउट विजिट ब्रांच आप ऑनलाइन इजीली जान सकते हैं। तो इसके लिए पहले PNB one mobile banking app को ओपन कीजिए। पीएनबी वन के थ्रू आप ऑनलाइन सभी सर्विस को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास पीएनबी वन का अकाउंट नहीं है तो आप अकाउंट डिटेल्स एटीएम कार्ड या आधार कार्ड के थ्रू भी पीएनबी वन अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो भी आप सिर्फ आधार कार्ड के थ्रू एंड अकाउंट डिटेल के थ्रू आप पीएनबी वन में अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। पीएनबी वन अकाउंट में कैसे अकाउंट क्रिएट करते हैं इसका वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। तो पहले आप एम पिन दे के अकाउंट को लॉगिन कीजिए, देन अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे होम स्क्रीन में ऊपर यहाँ पे मेनू का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। देन मेनू में माय प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे माय प्रोफाइल में आपको चेक केवाईसी स्टेटस का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। ये जो ऑप्शन है ये एक साल पहले लॉन्च हुआ था। तो यहाँ पे चेक केवाईसी स्टेटस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपके अकाउंट का केवाईसी स्टेटस पता चल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे अकाउंट का केवाईसी स्टेटस केवाईसी कंप्लीट लिखा हुआ है, मतलब ऑलरेडी अकाउंट पे केवाईसी कंप्लीट है। आपको केवाईसी अभी अपडेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीचे केवाईसी कंप्लीट डेट है, यानी इसी डेट में आपका केवाईसी कंप्लीट हुआ था या आपके अकाउंट का केवाईसी अपडेट हुआ था। एंड नीचे केवाईसी का ड्यू डेट भी है, यानी इसी डेट इसी डेट में आपके अकाउंट का केवाईसी एक्सपायर होगा एंड आपको फिर से केवाईसी को अपडेट करना होगा या केवाईसी को फिर से कंप्लीट करना होगा। दोस्तों, नॉर्मली एक एक केवाईसी का वैलिडिटी पीरियड आठ से दस साल होता है। तो आठ से दस साल के बाद आपके अकाउंट का केवाईसी को फिर से अपडेट करना होगा। फिर से आपको सभी डॉक्यूमेंट दे के बैंक जाके अकाउंट की केवाईसी को अपडेट करना होगा। या अगर आप अपने अकाउंट पे कुछ चेंज कर करते हैं, जैसे अकाउंट का नेम, डेट ऑफ बर्थ या मोबाइल नंबर या कुछ भी आप अकाउंट पे चेंज कर, करते हैं तो वहाँ पे भी आपकी केवाईसी को अपडेट करना पड़ता है। तो केवाईसी जिस दिन केवाईसी का अपडेट होता है उसी दिन यहाँ पे उसी दिन का डेट यहाँ पे शो हो जाता है। तो यहाँ पे आप पीएनबी वन में KYC status and KYC due date को चेक कर सकते हैं लॉगिन करके। तो अगर यहाँ पे ड्यू डेट कुछ दिनों के बाद है, यानी अभी जनवरी है, तो यहाँ पे अगर एक या दो महीने के बाद है तो आप उससे पहले बैंक जाके केवाईसी को अपडेट कर लीजिए। आप आधार कार्ड, पान कार्ड ये सब डिटेल्स को देके बैंक जाके केवाईसी को अपडेट कर सकते हैं।
दोस्तों नीचे अपडेट केवाईसी का भी एक ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो ऐसा एक मैसेज आएगा, ऑलरेडी केवाईसी कंप्लीट का यहाँ पे एक मैसेज आएगा। अगर केवाईसी कंप्लीट है या केवाईसी अपडेट है तो ऐसा मैसेज आएगा, नहीं तो यहाँ पे एक मैसेज शो होगा, बैंक जाके केवाईसी को अपडेट कीजिए। तो यहाँ पे आप ब्रांच जाके केवाईसी को अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे पीएनबी में अभी तक तो ऑनलाइन केवाईसी अपडेट का कोई भी फीचर लॉन्च नहीं हुआ है। आप पीएनबी में ऑनलाइन केवाईसी को अपडेट नहीं कर सकते, आपको बैंक जाके केवाईसी को कंप्लीट करना होगा। आपके आपके अकाउंट जो भी ब्रांच में है उसी ब्रांच में जाके केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह आप पीएनबी वन में आपकी अकाउंट का केवाईसी स्टेटस को पता लगा सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.